IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल Expiry के दिन मार्केट का बिहेवियर किस प्रकार का रहने वाला है, Nifty bank Nifty दोनों के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, पूरा वीडियो आपको देखना है। अगर आप ट्रेडिंग के अंदर थोड़ा सा मैच्योरिटी लाना चाहते हो, अगर आप सच में अर्निंग करना चाहते हो, तो आपको किसी का भी वीडियो देखो लेकिन उसको अच्छे तरीके से समझो, उसके बाद में ही आप कोई भी काम करो। आप यहाँ पे स्किप करके दो बात मेरी सुनोगे, दो बात किसी और की सुनोगे तो आप यहाँ पे लॉस करोगे। तो आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, अगर आप इस प्रकार के काम करते हो तो यहाँ पे आपको नहीं रहना चाहिए, आपको ट्रेडिंग ही नहीं करनी चाहिए अगर ऐसा करते करते हो तो। तो आपको ये पूरा वीडियो देखना है, तभी आप यहाँ पे सब चीज़ें समझने को मिलने वाली हैं। तो अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने ओपन कर लिया है bank nifty का चार्ट, सॉरी Nifty का चार्ट। अब Nifty के अंदर हम बात करें तो पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि Nifty की यहाँ पे वीकली Expiry है कल, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि मैं जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल आपको बताता हूँ ना, उन सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के साथ में आपको यहाँ पे जो ऑप्शन चैन है, ठीक है, उस ऑप्शन चैन का जो ओआई डेटा है उसको यहाँ पे ब्लेंड करना पड़ेगा और उसी के साथ में आपको काम करना पड़ेगा। उसके बिना यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो प्रॉफिट है या फिर आपकी जो एक्यूरेसी है वो कम रहती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि Expiry का दिन है वो थोड़ा सा ऑप्शंस के अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट बनते हैं उनके हिसाब से थोड़ा काम ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो चार्ट पैटर्न बना हुआ था, इस चार्ट पैटर्न के अंदर क्या हुआ कि ये जो यहाँ पे एक हाई बना, फिर एक नया हाई बन गया, और आरएसआई देखोगे आरएसआई ने एक हाई लगाया और उसके बाद में ये जब नया हाई बना तब आरएसआई यहाँ पे नया हाई नहीं लगा पाया, क्योंकि ये ओवरबोर्ड था बहुत ज़्यादा। आरएसआई डाइवर्जेंस दिखा रहा है, इसका मीनिंग ये है कि थोड़ा सा ये मार्केट करेक्टिव फेज में जा सकता है। अभी यहाँ पे इमीडिएट सपोर्ट लेवल है ये वाला, ठीक है, और ये ब्रेक हो गया तो हमारी जो ये वाली ट्रेंड लाइन है वो हमारा एक नेक्स्ट इमीडिएट सपोर्ट होगा। और उसको अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे हमारा जो ओवरली चार्ट है उसके अंदर देखो तो ये आप ट्रेंड लाइन देखोगे तो यहाँ पे एक बार, दो बार, तीन बार तो पहले सपोर्ट ले चुका है, और अगर ये ब्रेक डाउन करता है तो यहाँ पे फोर्थ टाइम ये जाकर के सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। अगर ऊपर जाता है तो आपको ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को देखनी है। अब आपको कल क्या करना है वो मैं आपको 15 मिनट के चार्ट के ऊपर बता देता हूं, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान में ये रखना है कि ये वाली जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट के जैसे काम करने वाली है, क्योंकि यहां पे आप देख पा रहे होंगे कि ये एक सपोर्ट एरिया है, ये आपको क्लियरली देख, देख लेना है अभी। तो अब हम 15 मिनट के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं। तो 15 मिनट के ऊपर देखो तो यहां पे कल जब ये क्लोज करके गया था ना, ये मार्केट के अंदर यहाँ पे ये वाली जो कैंडल है 915 वाली, और उसके बाद में यहाँ पे ये ऊपर जाकर के थोड़ा सा बाउंस बैक लिया था और <clears throat> ये क्लोज करके गया था। अब हमने यहाँ पे बात की थी कि मार्केट के अंदर ये एक काफी अच्छा रेजिस्टेंस एरिया है, क्योंकि यहाँ पे एक ब्रेकडाउन हो चुका है। तो यहाँ से जब ब्रेकडाउन हुआ उसके बाद में ये एक पुल बैक हो सकता है, और यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे जाने के बाद में ये नीचे आ सकता है और नीचे आकर के ये वाला जो लो एरिया है इसको भी ये ब्रेक कर सकता है, ठीक है। तो ये सेम इसने यहाँ पे इसी प्रकार का किया, ऊपर गया और यहाँ से ये घूम करके नीचे आ गया। हमने ये भी पॉसिबिलिटी दी थी कि ये यहाँ पे ओपन होने के बाद में यहाँ पे रेंज बना करके ब्रेकआउट भी दे सकता है, तो ब्रेकआउट नहीं दिया, नीचे आ गया। अब यहाँ पे आपके सामने जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन थी उसको यहाँ पे आपको देख, देखो कि यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया है, ठीक है। अब इस सपोर्ट एरिया के अंदर आपको ध्यान में रखना है कि मार्केट है वो इस वाली जोन के बीच में यहाँ पे कहीं ओपन होना चाहिए, ठीक है। ये एक लास्ट की जो 15 मिनट की कैंडल है उसको देखोगे तो ये बहुत अच्छी कैंडल बनी हुई है, सपोर्ट एरिया के पास में हैमर कैंडल बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे एक छोटा ट्रेड आपका बन सकता है। अगर मान लो कि ये इसी कैंडल के लास्ट वाली 15 मिनट की कैंडल है उसके बीच में कहीं ओपन होकर के यहाँ पे 5 मिनट से 15 मिनट के बीच में इसी में कैंडल में रहे और फिर इसका ब्रेकआउट देना चाहिए, ठीक है। ब्रेकआउट देता है तो आप इसके अंदर ऊपर के अंदर जो मैं लेवल बता देता हूं 21,530 का लेवल है ऊपर के अंदर। अगर ये 21,530 के नीचे जो कि ये ग्रीन कैंडल है उस ग्रीन कैंडल के नीचे ओपन होकर के ऊपर के अंदर निकलती है तो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट नंबर का टारगेट होगा जो कि ये छोटा टारगेट है ये वाला, ठीक है, इसके अंदर आपको टारगेट देखने को मिलेगा 21,560 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 560 के ऊपर ये टारगेट मिलेगा और ये एक रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है ये है कि ये मान लो कि इस वाली जो जोन है, ठीक है, इस जोन में ये जाए और इस जोन में जाने के बाद में ये वहां पे एक रेजिस्टेंस लेने की कोशिश करे। अब रेजिस्टेंस में आपको देखना है कि यहाँ पे एक रेंज बना सकता है या फिर यहाँ पे आकर के कोई बियरिश टाइप की कैंडलस्टिक बना सकता है, तो वो बना करके एक्टिवेट होता है तो ये नीचे आएगा वापस से और नीचे आकर के फिर से यहाँ पे आपको देखना है कि ये क्या कर रहा है। अगर ये यहाँ पे आने के बाद में पुल बैक लेकर के ब्रेकडाउन दे दे या फिर यहाँ पे ये काम करे, ठीक है, और काम करने के बाद में ये ब्रेकडाउन दे दे, काम का मीनिंग है कि यहाँ पे एक रेंज बना करके ब्रेकडाउन दे दे, तो फिर इसके अंदर ज्यादा नीचे गिरावट हो सकती है। तो यहाँ पे मैं गिरावट की बात बाद में करूंगा, आपको ऊपर की बात कर लेता हूं कि अगर मान लो ये ऊपर के अंदर, ठीक है, 21,560 का जो लेवल है वो ऊपर के अंदर निकाल देता है तो क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो ये 21,560 का जो लेवल है ये वाला अगर ये निकाल देता है तो ऊपर के अंदर एक बड़ा रेजिस्टेंस एरिया है 21,590 से लेकर के, ठीक है, 21,590 से लेकर के 21,600 का यहाँ पे एक ये एक एरिया है जो काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है। तो इस एरिया के अंदर देखना है आपको क्या कर रहा है। अगर मान लो इस एरिया में आकर के ये ब्रेकआउट देता है तो ऊपर के अंदर आपको 21,630, ठीक है, और 21,630 के बाद में 21,680 के लेवल है वो आपको देखने को मिलेंगे।
आपको बुलिश टोन में तभी आना है, ठीक है। मार्केट बुलिश टोन में तभी आएगा तब जब ये इस एरिया के अंदर ऊपर निकलने की कोशिश करेगा, यानी 21,600 के लेवल के ऊपर निकल जाएगा और उसके ऊपर टिकेगा तो फिर ये बुलिश टोन में आएगा और इस वाली जोन में जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नीचे की हमने बात की, जैसा कि ये यहाँ पे हमने बात की, हो सकता है कि यहाँ पे ही ये कुल करके नीचे ब्रेकडाउन दे दे या फिर यहाँ पे जाकर के ये वाली रेंज है वहां पे जाकर के ये ऊपर के अंदर जाकर के एक नेगेटिव ट्रेड इनिशिएट करे और फिर यहाँ पे आकर के पुल बैक लेकर के ब्रेकडाउन दे। तो अगर मान लो ये 21,490 का जो लेवल है उसको ये नीचे के अंदर ब्रेकडाउन देता है तो आपको यहाँ पे एक बेस्ट सेल साइड का ट्रेड मिलेगा 21,450 तक के टारगेट के लिए। और अगर वो 21,450 निकाल देता है तो 21,420 आपका नेक्स्ट सपोर्ट एरिया होगा। 21,420 ब्रेक नहीं होना चाहिए, 21,420 ब्रेक होते ही 21,380, ठीक है, और 21,350, ठीक है, 21,350 के लेवल हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। 21,420 ब्रेक कर गया तो पहला ये वाला लेवल है 21,490 का ब्रेक नहीं होना चाहिए, ये ब्रेक होते ही यहाँ पे 21,450 का टारगेट और 21,420 का आपके टारगेट आएंगे। और 21,420 ब्रेक नहीं होना चाहिए, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ये ब्रेक होगा तो ये दोनों टारगेट अचीव होने की पूरी पॉसिबिलिटी हो जाती है। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है। और कल Expiry है तो एक बजे से यहाँ पे एक बज के तीस मिनट तक का जो टाइम है, one P M to one thirty P M का टाइम है, उसके अंदर एक रेंज बना करके अगर ये ऊपर के अंदर चला जाता है या फिर नीचे नीचे चला जाता है तो भी यहाँ पे आपके पास बेस्ट ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन एक जो रेंज बनेगी उसका यहाँ पे आपके पास ट्रेड बनाना, यहाँ पे काफी अच्छा ट्रेड बन सकता है, ठीक है। तो ये हो गया निफ्टी का एनालिसिस, ठीक है। निफ्टी के अंदर हमने पूरा यहाँ पे एनालिसिस कर लिया है, प्राइस एक्शन मैंने आपको बता दिया है। बैंक निफ्टी की हम बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी के अंदर भी देखोगे तो ये एक चैनल बना हुआ था, इसका ब्रेकडाउन हो चुका था कल में, ठीक है। अगर मैं इसका वन ओवर का चार्ट यहाँ पे लगा के दिखाऊं तो यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन दिया था और ब्रेकडाउन देने के बाद में आज इसने थोड़ा सा ये एक लास्ट के टाइम पे कल की बात करूँ तो ये कल यहाँ पे एक रेंज बनाई थी और आज उसका ब्रेकडाउन दिया और फिर ये ऊपर के अंदर चला गया है वापस से। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये ज़्यादा नीचे नहीं गया है, ये यहाँ से अप साइड में भी जा सकता है और डाउन साइड में भी जा सकता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। चार्ट में अभी बहुत यहाँ पे खराबी नहीं हुई है क्योंकि यहाँ पे जो वन डे का चार्ट है उसके अंदर आप देखोगे तो नीचे से थोड़ा प्राइस रिजेक्शन मिला है। अब नीचे से प्राइस रिजेक्शन मिला है, इसका मीनिंग है कि ये एक छोटा सा अगर आप टाइम फ्रेम पे देखोगे तो हैमर कैंडल मान सकते हो। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि इसका ऊपर के अंदर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो अप साइड में ज्यादा जाने के चांसेस होंगे। अब यहाँ पे आप देखो, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूं, तो यहाँ पे भी एक रेंज बनी हुई है, ये वाली और नीचे के अंदर ये वाली रेंज, ठीक है। इस रेंज के अंदर ओपन होकर के या तो ये अप साइड में जाएगा तो आपका बाइंग साइड का ट्रेड होना इनिशिएट होना चाहिए, और या अगर ये नीचे जाता है ब्रेकडाउन देता है तो आपका ब्रेकडाउन का जो सेल साइड का ट्रेड है वो इनिशिएट होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको अपर साइड की बात बताऊं तो यहाँ पे आपको सैंतालीस पचासी का जो लेवल है वो आपको ध्यान में रखना है। सैंतालीस हज़ार सात सौ पचासी का जो लेवल है यहाँ पे ये वाली जो अपर साइड की रेंज है वही है, इसके ऊपर निकलता है तो ब्रेकआउट का आपका ट्रेड होगा और उसके अंदर जो फर्स्ट टारगेट होगा वो सैंतालीस हज़ार आठ सौ पचासी से लेकर के सैंतालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस का होगा, ठीक है। सैंतालीस हज़ार आठ सौ पचासी से लेकर के सैंतालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस की जो जोन है, ठीक है, ये वाली ये वाली जो जोन है वो आपका एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा और उसको ये निकालता है तो एक नेक्स्ट इमीडिएट रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा अड़तालीस हज़ार तीस का, ठीक है। और अड़तालीस हज़ार तीस है वो एक काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के जैसे काम कर सकता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ये बन गया, आपको सैंतालीस हज़ार नौ सौ मानकर चलना है और दूसरा एक अड़तालीस हज़ार तीस का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के जैसे काम करने वाला है। अगर ये अड़तालीस हज़ार तीस का लेवल है वो ऊपर के अंदर ब्रेकआउट दे देता है तो ऊपर के अंदर आपको यहाँ पे टारगेट है वो अड़तालीस हज़ार सौ के, ठीक है, अड़तालीस हज़ार यहाँ पे अड़तालीस हज़ार एक सौ, सॉरी, दो सौ पच्चीस के, अड़तालीस हज़ार दो सौ पच्चीस और इसके बाद में अड़तालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस के टारगेट हैं वो आपको देखने को मिल सकते हैं। और अड़तालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस चला जाएगा तो आपको यहाँ पे अड़तालीस हज़ार पाँच सौ की तरफ है वो मार्केट मूव होता हुआ नजर आएगा। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस मैंने बता दिए हैं। सेल साइड का ट्रेड इनिशिएट तभी करना है जब यहाँ पे ये वाली जो रेंज है इसके अंदर ओपन होकर के ये ब्रेकडाउन दे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, जो नीचे के अंदर ब्रेकडाउन का एरिया है वो सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी का है, ठीक है। सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी को ब्रेकडाउन देता है तो आपके पास जो नेक्स्ट सपोर्ट एरिया होगा वो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे का होगा। ये यहाँ पे आने की पूरी चांसेस करेगा और इसके बाद में सैंतालीस हज़ार पाँच सौ एक नेक्स्ट इमीडिएट सपोर्ट होगा। ये वाला जो एरिया है काफी इंपॉर्टेंट एरिया है, सपोर्ट एरिया, और इसके बाद में अगर फ्लो के अंदर कोई ज्यादा सेलिंग होती है तो फ्लो के अंदर ये यहाँ पे सैंतालीस हज़ार चार सौ का जो लेवल है वो भी यहाँ पे आ सकता है। सैंतालीस हज़ार चार सौ ब्रेक नहीं होना चाहिए, सैंतालीस हज़ार चार सौ ब्रेक हो गया ना तो फिर मार्केट बियरिश टोन के अंदर आएगा। और वो जो सच में जहां यहाँ पे हमारा जो ये एक चार्ट पैटर्न बना हुआ था ओवरली चार्ट के ऊपर, उसका ब्रेकडाउन यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा और फिर यहाँ पे मार्केट है वो सैंतालीस हज़ार तीन सौ, सैंतालीस हज़ार एक सौ पचास, सैंतालीस हज़ार तीस और छियालीस हज़ार नौ सौ की तरफ भी आ सकता है। तो ये मैंने आपको लेवल है वो बोल के बता दिए हैं। अगर ये अगर आपको लेवल याद नहीं हुए हैं तो आपको कोई इश्यू यहाँ पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर यहाँ पे एवरीडे मॉर्निंग के अंदर ही लगभग आठ बजे से नौ बजे के बीच में सभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल और साथ में जो न्यूज़ हैं उनकी अपडेट आपको दे दी जाती है, तो वहां से आप जाकर के देख सकते हो। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। और साथ में अगर आपको कुछ सीखना है ज़्यादा अच्छा तो आप हमारे से यहाँ पे सीख भी सकते हो। हमने यहाँ पे न्यू ईयर के ऊपर जो कोर्स हैं वो भी लॉन्च कर दिए हैं, तो न्यू ईयर के ऊपर हमने जो कोर्स लॉन्च किए हैं उनको आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत बेहतरीन कोर्स हमने यहाँ पे लॉन्च किया है और इसकी थीम है कि जब तक आप सीखोगे नहीं तब तक आपको सिखाया जाएगा।
और ये बहुत ही कम कीमत के अंदर आपको ये कोर्स है वो प्रोवाइड करवाए जाएंगे जाएंगे। प्रोफेशनल ट्रेडिंग का जो एक कोर्स है, एक बहुत ही गजब का कोर्स है वो, और साथ में टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस आपको सिखाई जाएगी। इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे ज्वाइन करने का जो तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमारे से इन कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो और साथ में आप यहाँ पे भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको जो कोशिश है, ये जो आप ज्वाइन करने का तरीका है, इसकी स्लाइड है वो यहाँ पे लगा देता हूँ। तो इस स्लाइड के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप यहाँ पे आपका नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी हमारे को व्हाट्सअप करोगे और साथ में हमारा जो कोर्स जो भी आप लेना चाहते हो यहाँ पे उसकी पेमेंट है उस इस क्यूआर कोड के ऊपर आप करोगे और उसका स्क्रीनशॉट आप हमारे को भेज दोगे तो आपका एनरोलमेंट हो जाएगा। फिफ्टींथ जैन से ये कोर्स है वो शुरू होने वाला है, तो बहुत अच्छा कोर्स है और ये ऑफर अभी यहाँ पे हमारा फर्स्ट बैच है इसके अंदर आपको दिया जा रहा है, तो आप जितना जल्दी हो सके ज्वाइन कर लेना। तो आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है। वीडियो अगर हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.